नमस्कार आदाब, NewsClick के डेली राउंडअप में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर। पहली खबर है हिमाचल से। होटल लाल मजदूर झंडा यूनियन के ने होटल ईस्ट बॉर्न की संपत्ति कुर्क करके मजदूरों को पैसा देने की मांग की। दूसरी खबर यूपी से। कानपुर में लाल इमली मिल के कर्मचारियों ने किया तीन साल से वेतन ना मिलने के खिलाफ प्रदर्शन। MSP की बढ़ोतरी को किसानों ने बताया जुमलेबाजी, कृषि मंत्री के बयान पर भी जाहिर की नाराजगी। असम के बागजान में गैस रिसाव के कारण हुआ पच्चीस हजार करोड़ रुपए का नुकसान। और आखिर में कोरोना अपडेट, देश में 24 घंटों में तिरानवे हजार आठ सौ तिरासी नए मामले, छह हजार एक सौ अड़तीस मरीजों की मौत। हिमाचल होटल मजदूर लाल झंडा यूनियन संबंधित CITU के बैनर तले खलीनी स्थित होटल ईस्टबॉर्न ने मजदूरों का पैसा जमा ना करने को लेकर ईपीएफ से हुए अचल संपत्ति कुर्की आदेश के बारे में एक प्रतिनिधिमंडल अतिरिक्त उपायुक्त से मिला, वह कार्रवाई की मांग की। यूनियन प्रतिनिधिमंडल उपायुक्त से मिलने पहुंचा, परंतु वो आयुक्त की गैर मौजूदगी में अतिरिक्त उपायुक्त से मिला, वह मांग पत्र सौंपा। गौरतलब है कि ईपीएफ कमिश्नर ने 24 मई को होटल ईस्टबॉर्न द्वारा मजदूरों के 77 लाख रुपए ईपीएफ खाते में जमा न करने को लेकर उपायुक्त शिमला, नगर निगम आयुक्त, तहसीलदार व खलीनी के पटवारी को होटल की संपत्ति कुर्क करके उक्त राशि ईपीएफ खाते में जमा करने के आदेश दिए थे। आपको बता दें कि होटल ईस्टबॉर्न प्रबंध ने 135 मजदूरों को जनवरी 2020 से अप्रैल 2021 तक के वेतन का भुगतान नहीं किया है, जो कि वेतन भुगतान अधिनियम 1936 का सीधा उल्लंघन है। इससे मजदूरों को अपने परिवार का पालन पोषण करना मुश्किल हो गया है। पिछले 16 महीने से मजदूर बिना वेतन के गुजर बसर कर रहे हैं, परंतु श्रम विभाग खामोश है। कानपुर की 145 साल पुरानी ऊनी कपड़ा मिल लाल इमली मिल के कर्मचारियों ने वेतन ना मिलने के खिलाफ प्रदर्शन किया। कर्मचारियों का कहना है कि उन्हें तीन साल से वेतन नहीं मिला है। लाल इमली कर्मचारी संघ के बैनर तले कर्मचारी पांडुनगर में स्थित बीजेपी विधायक सुरेंद्र मैथानी के आवास के बाहर जमा हुए और कहा कि उन्हें उनकी भूख से मरने की नौबत आ चुकी है, क्योंकि उनके पास अपने परिवार का भरण पोषण करने के लिए कोई संसाधन ही नहीं है। उन्होंने आरोप लगाया कि सरकार, लोकल विधायक और कानपुर के सांसद तक एक से ज़्यादा बार अपनी बात रखने के बावजूद उनकी कोई सुनवाई नहीं हुई है। उन्होंने कहा कि कर्मचारियों ने धरने दिए, विरोध प्रदर्शन किए, पर किसी ने उन पर ध्यान नहीं दिया। उन्होंने कहा कि तीन साल से वेतन ना मिलने की वजह से अब वह भुखमरी के कगार पर हैं।
Kisan Andolan को अब लगभग 200 दिन पूरे होने जा रहे हैं, लेकिन सरकार अभी भी किसानों की मांग मानने को तैयार नहीं है। इसी बीच कल यानी बुधवार को केंद्र सरकार ने न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी MSP में बढ़ोतरी की और इसको लेकर खूब ढोल पीटा। इसे किसानों के लिए एक सौगात के तौर पर पेश किया, परंतु संयुक्त किसान मोर्चा ने MSP को लेकर मोदी सरकार की लगातार जुमलेबाजी को जुमलेबाजी कहा और इस पर रोष व्यक्त किया। दूसरी तरफ केंद्रीय कृषि मंत्री ने कहा कि वो किसानों के साथ चर्चा करने को तैयार हैं, लेकिन उन्होंने कहा कि पहले किसान अपनी जिद छोड़ें। इसको लेकर विपक्ष ने सरकार की आलोचना की और कहा कि सरकार किसानों की मांग को बिना शर्त तुरंत माने। बुधवार को जारी किसान मोर्चे ने बयान में मोदी सरकार के MSP को लेकर की गई घोषणा को जुमला बताते हुए कहा कि मोदी सरकार की आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति ने आज खरीफ 2021 फसलों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य की घोषणा की। व्यापक लागत C2 को लागत अवधारणा के रूप में उपयोग करने के बजाय जिस पर कम से कम 50 प्रतिशत का लाभ मार्जिन जुड़ा जाए जोड़ा जाएगा, मोदी सरकार ने भुगतान की गई लागतों प्लस पारिवारिक श्रम के आरोपित मूल्य का उपयोग करने उपयोग करने की अपनी पुरानी चाल को जारी रखा, जिसे A two plus F L formula के नाम से भी जाना जाता है। असम के तिनसुकिया जिले में पिछले साल ऑयल इंडिया लिमिटेड के बागजान स्थित तेल के कुएं से गैस का रिसाव होने से लगभग पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए का नुकसान हुआ और क्षेत्र की 55 प्रतिशत जैव विविधता नष्ट हो गई। एक वरिष्ठ वन अधिकारी द्वारा तैयार की गई जांच रिपोर्ट में बुधवार को यह जानकारी सामने आई। अतिरिक्त प्रधान मुख्य वन संरक्षक और मुख्य वन्यजीव वार्डन एम के यादव द्वारा तैयार की गई report ecology and economy lessons learn from Baghjan blowout में बताया गया कि हाद इस हादसे में लगभग 41 जनेरा, जो कि एक पशु समूह है, उसके पच्चीस हज़ार आठ सौ पच्चीस जानवर मारे गए हैं। इसके अलावा गंजेटिक डॉल्फिन और दो हुलॉक गिब्बन, जो कि एक वानरों की प्रजाति होती है, समेत वन्यजीव संरक्षण अधिनियम के सूचीबद्ध इक्यानवे जानवरों की मौत हो गई। रिपोर्ट के अनुसार हादसे में हुए नुकसान का आकलन करने पर यह पच्चीस हज़ार पचास दशमलव इकसठ करोड़ रुपए होता है, जिसका पता आने वाले 10 सालों में चल सकता है। केंद्र स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा पिछले 24 घंटों में 6,138 मरीजों की मौत के आंकड़े जारी किए गए हैं, जिनमें से 3,971 मरीजों की मौतें सिर्फ बिहार में हुई हैं। हाल ही में बिहार में स्वास्थ्य विभाग द्वारा गठित एक कमेटी ने कोरोना की दूसरी लहर में हुई मौतों के आंकड़ों को रिव्यू किया है, जिसमें ये बात सामने आई कि कोरोना से 8 जून तक 5,424 नहीं बल्कि 9,375 लोगों की मौत हुई है। कमेटी ने 3,151 ऐसे लोगों की पुष्टि की जिसकी जानकारी बिहार के स्वास्थ्य विभाग के पास है ही नहीं। देश में कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर दो करोड़ इक्यानवे लाख इक्यासी हज़ार इक्यानवे सौ हो गई है, जिनमें से अब तक तीन लाख उनसठ हज़ार एक सौ चार लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना कोरोना से पीड़ित चौरानवे दशमलव छः सात फीसदी यानी दो करोड़ छिहत्तर लाख पैंतालीस हज़ार पैंसठ मरीजों को ठीक किया जा चुका है और देश में एक्टिव मामलों की संख्या घटकर चार फीसदी यानी बारह लाख इकतीस हज़ार चार सौ पंद्रह हो गई है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। हमारी खबरों को और विस्तार से पढ़ने के लिए आप हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं और लेटेस्ट अपडेट्स के लिए आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर फॉलो भी कर सकते हैं। NewsClick देखने के लिए शुक्रिया।